Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से 16 अक्टूबर 2021 के लिए इंग्लिश की वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर 91, क्लास 3 के लिए ये वर्कशीट है और ये रिकैपिटुलेशन शीट है। इसका क्या मतलब है, जो हमने चैप्टर द इनॉर्मस टर्निप पढ़ा है आज हम उसको रिवाइज करेंगे। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। Hello my dear students, let us do a recap of the story the enormous turnip. तो आज हम इन, जो इनॉर्मस टर्निप जो चैप्टर हमने जो स्टोरी पढ़ी है आज हम उसका रिकैप करेंगे, मतलब उसको रिवाइज करेंगे। Answer the questions given below. तो नीचे हमें कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, हमें उनके आंसर्स देने हैं। टिक द करेक्ट ऑप्शन, और जो सही ऑप्शन है उसको हमें टिक करना है। The old man planted some dash seeds. तो ओल्ड मैन ने किस चीज़ के सीड जो है, बीज जो है वो प्लांट किए थे, किस चीज़ के बीज जो है वो लगाए थे ओल्ड मैन ने? क्या वो कैरेट के बीज थे? नहीं। क्या वो टर्निप के बीज थे? हाँ। तो किस चीज़ के बीज लगाए थे उन्होंने, किस चीज़ के सीड्स प्लांट किए थे? टर्निप यानी कि शलगम के सीड्स। ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन है, what is the opposite of pull. Pull का मतलब होता है खींचना, किसी चीज़ को अपनी तरफ खींचना। ठीक है, तो उसका ऑपोजिट यानी कि उसका उल्टा क्या होगा कि अपने से दूर उसको धक्का देना। ठीक है, तो वो होता है आ, क्या वो पिक होगा? नहीं। पिक मतलब होता है आ, हमें कोई भी आ, तीन चार चीज़ें दी हुई है उनमें से पिक करना या तोड़ना या चूज करना कोई चीज़। क्या वो पुश होता है? पुश मतलब धक्का देना, तो हम धक्का दे रहे हैं मतलब अपने से दूर कर रहे हैं ना, तो वो क्या होगा? पुल का ऑपोजिट। पुल मतलब खींचना और पुश मतलब धक्का देना यानी कि अपने से दूर करना। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका उल्टा। आगे देखते हैं थर्ड क्वेश्चन क्या है हमारे पास। Which of the following is a vegetable that grows under the ground. इनमें से कौन सी वेजिटेबल है जो ग्राउंड से नीचे ग्रो करती है, जो ग्राउंड के नीचे उगती है? क्या वो टर्निप है? हाँ, ये बिल्कुल सही ऑप्शन है। जो टर्निप होती है यानी कि शलगम, वो ग्राउंड से नीचे ग्रो करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनॉर्मस मीन्स। एनॉर्मस का मतलब होता है बहुत बड़ा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया? ह्यूज। ह्यूज का मतलब भी क्या होता है? बहुत बड़ा। तो इसलिए एनॉर्मस का मतलब क्या हो जाएगा हमारे पास? ए यानी कि ह्यूज। फिफ्थ क्वेश्चन है, who ate the enormous turnip. जो ये इतना बड़ा टर्निप शलगम था ये किसने खाया? क्या old woman and the boy, क्या सिर्फ जो ओल्ड वुमन और जो लड़का था उन्होंने खाया? नहीं। क्या ओल्ड मैन और गर्ल इन्होंने खाया? क्या सिर्फ ओल्ड मैन और लड़की ने खाया? नहीं। क्या old man, old woman, boy और गर्ल इन चारों ने खाया? मतलब जो ओल्ड मैन थे, वुमन थी, बॉय था और गर्ल थी, क्या इन चारों ने खाया? तो बिल्कुल सही, इन चारों ने मिलकर जो है ये इनॉर्मस टर्निप को खाया था। आगे देखते हैं Look at the pictures carefully and choose their correct sequence in the story. ये हमें कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं नीचे और हमें ये किस सीक्वेंस में ये हमारी स्टोरी में यूज़ हुई है वो सीक्वेंस हमें सही से बतानी है। तो देखो, सबसे पहले उस ओल्ड मैन ने अकेले ने ये टर्निप जो है वो पुल करने की कोशिश की थी। तो सबसे पहले क्या आएगा, ये थर्ड नंबर वाला। तो देखो थर्ड नंबर वाला सही ऑप्शन कौन से में है, बी वाले में है। अब आगे भी देख लेते हैं। उसके बाद फिर ओल्ड मैन से अकेले से नहीं पुल हुआ तो ओल्ड मैन और वुमन दोनों लगे, तो इसलिए सेकंड नंबर वाला आएगा। और फिर जब उनसे भी पुल नहीं हुआ तो लास्ट में ओल्ड मैन, ओल्ड वुमन, ये बॉय और ये गर्ल, ये चारों ने मिलकर जो है उस टर्निप को पुल किया था। तो ये फर्स्ट ऑप्शन लास्ट में आएगा। तो इसलिए सही जो सीक्वेंस रहेगी वो ये रहेगी, पहले ये हुआ था, उसके बाद ये और लास्ट में ये। तो थर्ड, सेकंड, फर्स्ट, इस तरीके से ये पिक्चर्स को हमने सही उसमें सीक्वेंस में अरेंज कर लिया है। अब अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि बच्चों को सहायता और सहयोग का महत्व समझाते हुए बताएं कि हमें सदैव एक दूसरे की सहायता और सहयोग करने के लिए तत्पर रहना चाहिए। आप बच्चों को सहायता और सहयोग इसका महत्व समझा सकते हैं और इसके साथ साथ उन्हें यह भी समझा सकते हैं कि अगर एक दूसरे की सहायता और सहयोग करने की कभी भी ज़रूरत पड़ती है तो उसके लिए हमेशा हमें तैयार रहना चाहिए। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। तो कोरोना से बचने के लिए सभी को छः फीट या दो गज़ की शारीरिक दूरी जो है वो बनाकर रखनी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।